नमस्ते हरी उम नमस्षिवाई जै गुरुजी सभी को स्वागत है आपका आपके अपने चानल तैरोबाई टीजे पर अगर आपकी किसी स्पेसिफिक परसन से बातचीत नहीं हो रही है और आप जानना चाते हो कि उनकी एनरजी थौट्स, फीलिंग्स, एमोशन आज दिन में आपके टोवर्ट कैसे है जबरदस्ती हर मैसेज के साथ में आपको रिलेट नहीं करना है जब तक मैं एनरजी क्लेंस कर रही हूँ आप लोगों के लिए अपने परसन के चेहरे के उपर आपको फोकस करना है तीन बार उनका पूरा नाम आपने अपने मन में रिपीट करना है तू टाप इंटू देर एनरजी और इंटुटिबली आज मैंने आप लोगों के लिए औरेंज केंडल पिक किया है विच इंडिकेट्स तू दो सेक्रल चक्रा एंड क्रिएटिविटी ओकी सेक्शुल एनरजी और्सों हाला कि जरूरी नहीं है कि यह रीडिंग आपको लव कनेक्शन के लिए ही देखनी है आप किसी भी रिष्टे के लिए यह रीडिंग देख सकते हो हर हर महादेव में लौट शिवा गाइड और प्रोटेक्ट अल फॉस थ्रू आउट इस सेशन और महादेव का नाम लेकर के यह रीडिंग हम शुरू करते हैं देखने हैं सामने वाले परसन की एनरजी आज की दिन में आप लोगों के टोवर्ज कैसे रहने वाली है क्या मैसेजेज हैं आप लोगों के लिए फ्रॉम दी हायर सेल्फ ओफ दी अधर परसन वाओ सबसे पहला ही मैसेज जो है मुझे यूनियन का और एक बहुत ही डिवाइन प्यूर सेक्रिट कनेक्शन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है एक सेल्फ लेस कनेक्शन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है I can see के एक दूसरे के साथ कनेक्टिड होने पर या एक दूसरे से जुड़ने पर और मेभी आप लोगों की यह जो जर्णी है इसका जो मोटो है जो गोल है टू बी विद इच अदर इस बैसेकली टू रीच डिवाइन आप लोगों की दोनों की अंडिविभीजूल आत्मिक वरिधी के लिए यह connection ज है बना है तोनों मिले हो एक दूसरे से और सम्हाव आप दोनों एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हो इंडिविजूल ग्रोथ में अपनी अपनी ग्रोथ में सपोर्ट कर रहे हो I can see कि although इस व्यक्ति से आपकी बाचीत नहीं हो रही है but still ये person जो है कही न कही इनका मन आप ही में अटका हुआ है या आपका मन जो है वो इनी की memories में उलजा हुआ है बहुत ज़ादा I can also see someone who is commitment phobic आप में से काफी सारे लोग किसी ऐसे व्यक्ति के साथ में भी डील कर रहे हैं जिनको commitment का phobia है जो commit नहीं कर पाते हैं यह जादा समय तक किसी एक व्यक्ति के साथ में रहने पर उनको डर लगता है मेबी okay वो एक fear हो सकता है और यह fear भी किसी बुरे experience की वजह से ही आया है दिमाग में ऐसे कोई भी fear डेवलप नहीं होता हमेशा कोई नहीं कोई reason होता है उसके पीछे तो यह मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है प्लस यहाँ पर रस्ता क्रॉस होता है दिखाई दे रहा है तो यह first name last name के पहले letters हो सकते है चार नंबर बहुत clear है यहाँ पर और एक तालेस साल एक ही उमर भी किसी की हो सकती है 41 ओके और नंबर 4 is also connected to the Aries राशी ओके Aries and Cancerian April और July का महीना important दिखाई दे रहा है मुझे काफी सारे लोगों के लिए maybe in months में आप लोगों के बीच में कुछ issues develop हुए है या somehow some date is important ये महीने किसी तरीके से important हो सकते है अभी फिलहाल आज के दिन में मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इनसान पुरानी बातों के बारे में सोच रहे हैं और कुछ बुरी चीज़े इनके दिमाग में आ रही है या negative बाते जादा शायद आज के दिन में इनके दिमाग में आ रही है उसका reason भी हो सकता है क्योंकि अभी जो हम लोग reading कर रहे हैं मैं जो ये reading कर रही हूँ ये मैं new moon period में कर रही हूँ so of course moon cycle का जो हमारा emotions होते है उस पे बहुत ज़्यदा फरक पड़ता है so yes हो सकता है उस जोसे ये negative side shadow side देख रहे हैं और ये अपनी shadow side भी देख रहे हैं definitely ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ आपके बारे में सोच रहे है या आपने क्या गलत किया है उस बारे में सोच रहे है ये अपने बारे में भी सोच रहे है कि इन से क्या mistakes होई है यानि कि ये अपने shadow self को भी acknowledge कर रहे है कि हाँ भी मुझ में ये कमिया है और ये I think हिमत जुटा करके at least खुद से ही you know face करने की कोशिश कर रहे है अगर कुछ जूट बोला है किसी ने अगर कुछ hurt किया है betray किया है in any way और वो उस चीज को accept नहीं कर पा रहे थे या अपने मन ही मन में you know justify कर रहे थे या रे नहीं भाई situation ऐसी थी तो मुझे ऐसा करना पड़ा बट अभी मुझे ऐसा लग रहे है कि ये जिम्मेदारी ले रहे हैं कि whatever the situation was ultimately जो decision था या जो करम था वो तो मुझे ही करना था maybe situation अगर tough भी थी तो भी मैं दूसरे तरीके से react कर सकता था ये कर सकती थी ओके ये बहुत ही clear message आया है and हमेशा होता ही है ऐसा आप लोगों के spirit guides की तरफ से न एक ना एक message है reading में बड़ा clear आ जाता है बहुत clear आ जाता है I don't know किन के लिए है but है ऐसा के ऐसा नहीं है कि इनको नहीं पता था कि ये क्या गलत कर रहे है इनको सब पता था it's just that ये उस चीज को मान नहीं रहते और अभी अपने मन में आज के दिन में वो अपनी गलती को महसूस कर रहे है feel कर रहे है कि हा मुझ से ये wrong हुआ है ये चीज गलत हो गई है और इसको fix भी करना चाहिए बढ़ कैसे करना चाहिए अभी पता नहीं है और अगर आप लोगों के separation को जिनसे आपकी बातचीत नहीं और ये 6 महीने से अधिक समय हो गया है 6 महीने से जादा का time अगर हो गया है तो भी मैं यहापे देख रही हूँ कि ये person जो है वापस आने के बारे में सोचते हैं आज भी सोच रहे हैं आज भी ये thought निके दिमाग में आएगा कहीं न कहीं ठेक है बहुत early morning हो रही है ये thought या एकदम रात को सोने से पहले इस तरीके का thought और feeling जो है वो आ रहा है ओके क्योंकि ये shadow time ही मुझे दिखाई दे रहा है ये सूरज की रोशनी वाले समय में नहीं हो रहा है ये या तो एकदम सुभा सुभा है जैसे 4-4 बजे कई बार आग खुल जाती है अचानक से ब्रह्मोरत में आग खुल जाती है वो time बहुत खास होता है उस time पर आपको जो भी realize हो रहा है जो भी आप feel कर रहे हो अपने बारे में अपनी spiritual self के बारे में अपने रिष्टों के बारे में उसको हमेशा note करना चाहिए वो बड़ी important हम लोगों को एक तरीकी से ना guidance मिलती है उस समय पर ब्रह्मोरत के time पर आप ऐसे imagine कर सकते हो के एक invisible antenna जैसा हमारे सर के उपर है और वो activate हो जाता है सुबा जब ब्रह्मोरत का समय होता है तो उस time पर हम जो भी wishes भी करते हैं ना वो भी like see the divine तक पहुँशती है और divine की तरफ से भी जो messages है वो बहुत clear हमारे realme तक human realme तक पहुँच पाते है ओके so I feel I think यह चार बजे चार यहाँ पर नंबर भी बनाता तो वो सुबा की बात हो रही है शायद अचानक से इनकी आँख कुलने वाली है या आज के दिन में अचानक से early morning इस परसन की आँखें ऐसे करके खुल गई है कुछ सपना में भी हो सकता है इनोंने देखा है और एक feeling जो मैं यहाँ पर इस परसन की तरफ से channelize कर पा रही हूँ is like कि इनके हाथों से कुछ खिचा चला जा रहा है कुछ छूट रहा है जो यह छोड़ना नहीं चा रहे है या जिसे कितना हाथ मलते रहा जाना बात निकल गई है तो आपस हाथ मल रहे है तो वो चीज हो रही है तो जिसे इनकी energy में बहुत ज़दर restlessness मुझे दिखाई दे रही है बहुत बेचैनी दिखाई दे रही है एंड ऐसा लग रहा है जिसे कि इनको समझ में नहीं आ रहा है कि इनकी इन life का इन्होंने बना क्या दिया है लाई कि यह क्या हो गया है life में वो समझ नहीं पार है अंडरस्टैंड नहीं कर पार है यहां पर काफे सारे लोग ऐसे हैं जो किसी ऐसे परसन के बारे में भी सोच रहे हैं जो या तो ड्रग्स या एलकोहॉल या किसी और तरीकी क्या कोई भी नशा जो है न अडिक्शन जैसा मुझे दिखाई दे रहा है उसके influence में रहते हैं और उसकी वजह से भी बहुत सरी चीज़ें इनके और एक field में खराब है और अच्छी चीज़ें आने वाली होती हैं इनकी life में और यह अपने negative thoughts से उनको खुदी repel कर देते हैं यह गरबर मुझे ऐसा लग रहा है कि यह person कर रहा है या आप में से जादा तर लोग जो इस व्यक्ति की बार में सोच रहे हैं वो इस तरीके की problem क्रिएट कर लेता है I can also see कि या तो आपने आप में से कुछ लोगों ने या सामने वाले person ने somehow जो है एक dragon जैसा मुझे यहाँ पर एक image दिखाई दे रही है कि लाइक किसी magical influence की help लेनी की कोशिश करी है इस situation में जो कि अज जिसका result अच्छा नहीं निकला है उके उसका result बिल्कुल भी अच्छा नहीं निकला है और उसकी वज़े से इनका कर्मा जो सही हो रहा ता वो भी और खराब हो गया सो बैसिकली मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है कि यह पर सन यहां पर पैर भी दिखाई दे रहा है जो इदर को मुड़ा हुआ है यानि कि आपके तरफ आने के बारे में सोच रहे है वी आप दिस बर्ड सौट अफ फिगर ओवर हीर सो फ्लाइंग लॉट्स फॉट्स इन देर माइंड आपके बारे में और देन अगें जोविंग तोवर्ड देवाइंग जाकर के वापस मुड़ जाना वह चीज मुझे दिखाई दे रहा है में भी कई लोगों की लास्ट चार महीने से बातचीत नहीं हो रही है यह भी situation है यहाँ पर बहुत सारे लोगों के लिए बटी पैर है एक बड़ा clear जो मुझे वापस आपकी life में आता हुआ दिखाई दे रहा है सो इसलिए यह reconciliation की vibe है यहाँ पर काफी ज़दे strong है although negative thoughts भी आ रहे हैं इनके mind में but ultimately decision क्या लेता है person बहुत हब तक उनके ऊपर depend करता है right so yes this is it this is the energy for today यह आज की इनकी energy है और बहुत smooth सी reading आज की आप लोगों के लिए गई है जाते जाते मैं आप लोगों से request करूँगी कि please video को like दे दीजेगा as energy exchange also जो लोग basic level tarot card reading सीखना चाहते हैं तो नया batch हम लोग एक start कर रहे हैं Christmas से पहले if you want आप उसके लिए रिजिस्टर कर सकते हो basic level tarot के लिए and yes if you are new subscribe कर लेजा I'll see you in next video till then namaste take care Jai Guruji Hariyum Namashivai